जो टोपिक है वो इस समय जो मौसम चल रहा है जैसा कि आप लोगों को पता है कि ये अक्टूबर का महिना आने वाला है सितंबर लास्ट चल रहा है और इस समय बीमारियां कौन-कौन सी आती हैं चूंकि हम लोग एक गुरुप चला रहे हैं गुरुप में हमें अक्सर पता च चलता रहता है कि किसान बाईयों के पास इस समय कौन-कौन सी समस्याएं आ रही हैं उन समस्याओं का कैसे हल किया जाए आपके बाड़े में वो समस्याएं ना आए और ये एक मौसमी जैसे ही मौसम में परिवर्टान होता है इस तरह की बीमारियां देखने को मिलती हैं तो इन बीमारियां आपके फार्म पे ना आएं बीमारियां क्यों आ रही हैं यदि आ गई हैं तो उनका इलाज क्या होगा ये सारी चीज़ें आज के वीडियो में डीटेल से आपको जानकारी मिलेगी प्लस एक चीज इसमें और आपको नया देखने को मिलेगा कि जिन भाईयो इनों के पास ये बीमारियां आई हुई हैं उनको इलाज बताया गया है इलाज के थूँ उनका फीडबैक भी लिया गया है कि नहीं एक्चुल उनको लाब मिलता है कि नहीं ये सारी चीज और ये जो मैसेज हैं सारी चीज गुरुप का आए तो आप लोग इसको देख जीएगा इसे ये होता है कि नहीं थोड़ा न थोड़ा confidence बढ़ता है कि नहीं जो बिमाल भाई ने बताया है उसका result मिलता है यदि मेरे दोरा कोई भी चीज ने बताई जाती है और आप actual तरीके सो ऐसा कर लेते हैं वो बकरी पालन में होता क्या है सबसे बड़े बकरी के ड डाइगनोस करते हैं वीमल भाई तो दूर बैटे हैं आप बकरी को डाइगनोस करते हैं और जीस हिसाब से उसको डाइगनोस किया डाइगनोस करने के बाद जो आप उसका बताते हैं कि यह यह समस्यां उस हिसाब से इलाज बताया जाता है और यदि आप बकरी को पहेंचान सबसे जादा जो इससमेशम अस्यार है सर्दीब, बुखार, जुखाम ये बकरियों में देखने को मिल रही है खासी, सूखी, खासी सुबह आप देखेंगे बकरियों की नाग जो है गीली मिलेगी बकरियां की खासेगी साम टाइम आपका सारा कुछ ठीक मिलेगा तो ये चीजें क्यों हो रहे हैं यदि यही चीज थोड़ा अधिक हो जाती है तो फिर बकरियों में बुखार देखने को मिलेगा तो इनका क्या-क्या इलाज है कैसे ये हमारे फार पे ना आएं इस पर आज मैं चर्चा कर लेता हूँ तो देखिए सबसे पहली चीज आपको बकरी को दिन में धूप में नहीं बानना है ये समय अक्टूबर का महिना मानलो चल रहा है अक्टूबर के महिने की सितंबर, अक्टूबर, नॉवंबर के महिने की में बात कर रहा हूँ चुँकि बीडियो जो है बाद में भी देखा जाएगा तो लोग कहेंगे कि यार इस समय तो ये बीमारी आई नहीं रही है आप जो बता रहे हो तो इसलिए जो बीडियो सूट हो रहा है ये अक्टूबर, नॉवंबर में सूट हो रहा है और इस समय ये बीमारियां बाकसर बहुत ज्यादा देखने को मिलती है बहुत सारे किसानों की एक्वेरी आ भी रही है तो बकरियों को जैसा मैंने बताया कि धूप में नहीं बांधना है चूंकि इस समय जो धूप है वो डायरेक्ट आती है बारिस की बाद जो धूप है वो डायरेक्ट बकरियों के आती है चूंकि जो मौसम में गंदगी होती है, जो गैसें होती है, धूल होती है वो बारिस की वज़े से सारा साफ हो जाता है तो डाइरेक्ट संलाइट जो है आती है और इस समय बकरीयों को ये दिन में धूप लग जाती है तो देखना बहुत तेज हाफती है और हाफने के साथ जुखाम की सिकायच देखी जाती है और ये जुखाम और तेज कब हो जाता है वही बकरी जब रात में मौसम सर्द होता है हलकी हलकी सी ठंडी होती है और ओस काफी मात्रा में गिरती है और बकरी आप बाड़े से बाहर बांगते है तो उनमें निमोनिया की सिकायत हो जाती है और फिर यदि आपने इस समय और ध्यान नहीं दिया आपका ये जारी रहा कि दिन में बकरी धूप में रही और साम को आपने ओस में बांदिया तो फिर बुखार का रूप ले लेता है तो इन सारी चीजों से बचने के लिए सर्दी, जुखाम, खासी से बचने के लिए हमको करना के आई समय तो देखो प्रिकासन में यही करना है कि सबसे पहली चीज बकरी को सारा दिन धूप में बांद के नहीं रखना है उसको हाफने नहीं देना है दूसरी चीज, रात में आपको बकरी को सेड के अंदर रखना है तीसरी चीज आपको लैसून और सरसों के तेल का जो फार्मूला है वो आपको हफ्ते में दो या तीन बार तो देना ही देना है और सब को देना है जैसा अक्सर आप लोग मुचते रहते हैं क्या ये गावन बकरी को दिया जा सकता है तो सब को दिया जा सकता है कोई भी इसके side effect नहीं है ये है थोड़ा तेल सरसों का महेंगा पढ़ता है लेकिन उतना महेंगा नहीं पढ़ता कि बकरी बीमार होने के बाद जितना आपका खर्चा लगने वाला है यदि आपके पास बकरियां quantity में हाएं बल्क में हाएं और आप ये चीजें दे रहें तो आपकी बकरी बीमारी नहीं होगी और बीमार नहीं होगी तो आप क्यों ऐसे ही पैसा बचेगा तो महंगाई को न देखें सरसों के तेल को अच्छी क्वाल्टी का हो आपके घर का हो अच्छे से फार्मूला बनाएं अब कुछ भाई कहेंगे कि हमको ये सरसों के तेल का फार्मूला नहीं पता है जो लोग नए वीडियो में आए तो वटा फट में बिल्कुल जल्दी जल् जाए थोड़ा सा छोटे छोटे पीस में काट लेना है अच्छे से ताकि उसका रस जो है तेले में गुल सके उसमें डाल देनी है एक चम्मच आजवाइन डाल देनी है इसके बाद उसको ठंडा कर देना है और साम को बकरी को पिलाना है इसके बाद पानी नहीं देना है आपक सिर्फ तीन दिन दे देना है 20-25 एमेल तेल एक बकरी को तीन दिन दे देना, चार पांच लैसुन की कलियां डाल के इस तरह से गरम करके देशी फार्मूला बहुत अच्छा काम करता है अब मान लेते हैं आपकी बकरी को बुखार आ गया है बकरी की नाक बिल्कुल गीली है जाम हो रखी है तो इसका क्या ट्रीटमेंट करेंगे इस ट्रीटमेंट को देखिए चूंकि मैं एक डॉक्टर नहीं हूँ इसलिए सारी चीज़े मैं इसमें वीडियो में पूरा डीटेल से नहीं बता रहा हूँ आप वोट्सेप मुझे मैसेज कर सकते हैं या ग्रूप में जुड़ सकते हैं सारी जानकारी आपको मिल जाएगी और मैं आगे वीडियो देखिए लगा देता हूँ जिन जिन भाईयों को लाब हुआ है उन्होंने ये चीज़ें अपना ही है उनको लाब हुआ है और उन्होंने अपने पैसे बचाए है तो यदि आप लोगों को एक अच्छी सला कोई बंदा फ्री में आपको प्रोवाइड करा रहा है तो उसका लाब लीजिए और बकरी पालन में सफलता पूर्वा काम कीजिए हमें बस आप अपनी दुआएं देते रहे हैं और चैनल में यदि पहली बारा हैं तो चैनल को सस्क्राइब करते रहेगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा सेयर कर दीजिएगा ताकि अन्ने जगाओं पर पहुंच सके वीडियो काफी लंबा हो रहा है भाई यह मेरा बगरा है जो सुबह बुखार था इसको 105 डिगरी था इसको मैंने मैलोनेक्स प्लस और डाक्रिस्टासी नेस दिया था और अभी जो शाम में चेक कर रहा है तो भी जो है 104.5 आ रहा है इसका बुखार जहां नहीं रहा है तो इसके लिए कुछ उपाए इसका कोई इलाज बताया है मैं बहुत परिशाल इसका क्या करने समझ में नहीं आ रहा है मदद कीजिए मेरे बकरे को काफी आराम भी हुआ भाई वो चीज देने से बहुत आराम हुआ था पिर रात हुई सुभा हुई ना तो फिर कुछ लगबग हालत जैसे नाक का होता नाक से खैर लोज मोशन बंद हो गया था बाकी चीज़े सब कंट्रोल ने आ गई थी नाक थी पिर आज आपका भाई ये मतलब कर रोशन महीं ने भी एक अपडेट किया था कर लिया आज और रवींद्र भाई थे के सरसो का तेल लेना है लसन को थोड़ा जलाना है लसन अजवन और बाद में आदा चमच हल्दी ऐसा कुछ तो भाई आज वो इरादा किया है रात में क्यूंकि अक्सर ऐसा हो रहा है कि सुभा में ट्रीटमेंट ज़रो सारे वकर क्यायत है तो यह जो आज इसे बड़े सरसो का तेल ले रहा था भाई उसने मेरी गलती यह थी कि लसन जो है हम लोगो ने एक दम जला ही नहीं थे तो अब इसे वो भी चीज धियान रखो